Hello everyone, welcome back to ssc mathon all TCS question series के Profit & Loss के चैप्टर चल रही है। ये क्लास नंबर 29 है, इसके पहले 28 क्लासेस हो चुका है। आप जाओ जाके चेक करो, चेक करके देखना कितना क्लासेस हो चुका है, जितना सारा टीसीएस के क्वेश्चन। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे सर, इसके बाद हम लोग करेंगे आपका टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस। एक भाई का क्वेरी था कि टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस पे उनको डाउट होता है, तो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस इसके बाद लिस्टेड हो चुका है। अगर आपका भी कोई चैप्टर पहले करना है तो आप जाके मैसेज कर दिया करो। ये आपके होमवर्क पे दिया हुआ था, आशा करते हैं आपसे नहीं बन पाया। आशा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपने कमेंट सेक्शन में कोई आंसर नहीं दिया, मतलब आपसे नहीं बन पाया इसीलिए आपने आंसर नहीं दिया। अब देखो ध्यान लगाते हैं, हमारा Telegram channel आ चुका है at the rate of ssc mathon, ठीक है। सर्च कर लेना, सर्च करके ज्वाइन कर जाना। तो उसमें कुछ, ताकि आपको पता चल जाए, उसमें कुछ क्लासेस एक दो एक ही क्लास अपलोड कर कर चुके हैं, और साथ में RRC GROUP D के, RRC GROUP D के 2018 वाले सेट के हमने तिरसठ सेट आपको करवाया था, उसमें से 37 सेट के पीडीएफ उसमें दिया हुआ है, और एक एग्ज़ाम भी दिया हुआ है, उसमें जाओ जाके क्विज के तरह दिया हुआ है, आप जाके वहाँ पे एंटर करो और ज्वाइन करके एग्ज़ाम दो। कितना मार्क्स आता है आपको पता चल जाएगा, कितना रैंक होता है वो भी पता चल जाएगा। एक टेस्टिंग के लिए एग्ज़ाम दिया हुआ है, लेकिन उसमें पूरा फुल मार्क्स नहीं कवर किया गया है, ताकि आप फुल मार्क्स स्कोर कर पाओ, ठीक है। तो बढ़िया बात। तो पहली बात क्या दिया हुआ है, a man sells his goods at a certain price, 20% of which in he is his profit. मतलब किसी रुपए में आपने बेच दिया तो एसपी ये है आपका प्रॉफिट, इसमें 20% का प्रॉफिट है, तो 20% का प्रॉफिट है बराबर सीपी कितना आया सर, 80 आया। ये जो क्वेश्चन है ये समझ लिए तो फिर दिक्कत नहीं है। If the price at which he buys the goods increases by 10%, तो इसका प्राइस बढ़ के कितना हो गया, 10% बढ़ोतरी मतलब 88 बन गया, ठीक है। And the and sells them at an 8% higher the price, तो इसके एसपी कितना हुआ सर, 108 हो गया। 8% का इंक्रीज मतलब सर 108 हो जाता है, ठीक है। Then what will be his cost profit percentage correct to one decimal. Sir 88 से 108 में बेचा, कितना लाभ हुआ सर, 20 हुआ। किसके ऊपर हुआ, 88 के ऊपर हुआ, कितना प्रतिशत इंटू 100। सर यहाँ से कितना हो जाएगा सर, दो चौके आठ, दो चौके आठ, तो 44 से हमने 1000 को डिवाइड करना है, तो कैसे हो जाएगा, दूना 88 होता है तो सर 0, और इधर कितना होता है सर, और इधर होता है आपका, अच्छा इधर 2 हो जाएगा, और आठ कम नौ कम दस, तो 120, तो चार तीन बारह, तो 3 नहीं जा रहा है, तो दो, ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन के आसपास हो जाएगा। Option number D is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करता नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। अच्छा थोड़ा सा जान लो, नीचे देखो दिया हुआ है जितना सारा सोशल लिंक्स है उसका साइट्स का क्या होता है सर, उसका सबका सोशल लिंक्स का हैंडल है at the rate of ssc mathon आप जाके ज्वाइन करो। अगर कोई भी डाउट रहता तो नीचे देखो एक ईमेल आईडी दिया हुआ है, exam portal ssc mathon at the rate of Gmail dot com, आप ज़रूर करना। अच्छा, किसी क्वेश्चन का सॉल्यूशन अगर ख़राब लगता है आपको, आप में से बहुत सारे ने मैसेज किया, एक क्वेश्चन में आपने मैसेज किया, किसी ने किसी भाई को मैसेज करना मतलब पसंद नहीं आया तो उन्होंने लिखा। अगर आपको कोई दूसरा सॉल्यूशन आता है तो आप मेल कर सकते हो, इस क्वेश्चन का ये सॉल्यूशन आप देख सकते हो। ठीक है, आप बताइए, देखते हैं आपके तरीका क्या है, आप उसमें कारण भी ज़रूर बता दीजिएगा। ठीक है, क्योंकि एवरेज में प्रोसीड्योर आपका होना चाहिए। जो प्रोसेस मैंने उस क्वेश्चन में बताया था, मैं भाई तुम्हारा नाम नहीं लूँगा, किस घटिया तरीके से आपने बात किया वहाँ पे हमें पता है। ठीक है, आप जिस प्रोसेस को बताया था वो आपका स्टैट्स में काम में आएगा। जैसे बार डायग्राम होता है, पाई चार्ट होता है, उस कैलकुलेशन में जब आप जाके पांच क्वेश्चंस करोगे, ठीक है, तब जाके समझ में आएगा किस तरीके से उसको कैलकुलेट किया जाता है। One of the shortest way होता है वो वाला जो तरीका, उसमें डेप्रीशिएशन का कैलकुलेशन करके हम लोग आपको सॉल्व करके दिखाया था। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, और आप अगर नए हो तो चैनल में सब्सक्राइब कर लिया करो, बस कोई दिक्कत नहीं है। तो 35% of a goods was sold at a profit of 65% while the remaining was sold at a X percent loss. If the overall loss is 12%, then what is the value of X correct to one decimal? बताओ एक चीज़ क्या बताए कि 35% का वैल्यू क्या होता है सर? कुछ नहीं, सात बटा बीस होता है, सात पाँच पैंतीस होता है, सात बटा बीस हो गया। ठीक है, मतलब सात एक और तेरह एक, इतना गुड्स अगर हर एक गुड का हम लोग सौ पकड़ ले, मतलब सर हर एक गुड का, या फिर बोल सकते हो सौ वैल्यू पकड़ ले, तो सात सात का जो बेचा गया सात का कितना वैल्यू हो जाएगा सर? सात का वैल्यू हो जाएगा कितने में सर? सर सात का वैल्यू हो जाएगा सेवन हंड्रेड एंड तेरह का तेरह सौ। बढ़िया बात। ओवरऑल बारह परसेंट का लॉस होता है, मतलब टोटल यूनिट कितना था? बीस यूनिट था, सौ हिसाब से गुना करें तो दो हज़ार आता है। हाँ सर, दो हज़ार के बारह परसेंट का लॉस हो रहा है, मतलब कितना सर? दो हज़ार गुना एट्टी एट अपन हंड्रेड कर लेते हैं। हाँ सर, हंड्रेड कर लिए तो कितना होता है? जीरो, आठ दूना सोलह, कैरी फॉरवर्ड वन, आठ दूना सोलह एकम सत्रह, सत्रह सौ साठ आता है। बढ़िया, यहाँ तक हिसाब रोक देते हैं। ठीक है, ये होता है आपका टोटल सेलिंग प्राइस होना ओवरऑल में। अब देखो सर, प्रॉफिट ऑफ 65% मतलब 700 के प्रॉफिट कितना हुआ? 65%, तो 700 गुना 65% प्रॉफिट मतलब एक सौ पैंसठ बटा सौ कर सकते हैं। हाँ सर, तो सात पाँच पैंतीस, कैरी फॉरवर्ड तीन, सात छः के बयालीस और तीन पैंतालीस, कैरी फॉरवर्ड चार, सात एकम सात चार ग्यारह, तो ग्यारह सौ पचपन होता है। कितना पहले वाले केस में। अब बचा कितना हुआ, इन दोनों का गैप कितना है तो हिसाब कर लेते हैं तो कितना होता है पाँच, पाँच एकम छः ज़ीरो और एक से छः सात, तो छः सौ पाँच है। ठीक है, तो सिक्स जीरो फाइव जो आया, क्या ये आपका SP of remaining thirteen goods हुआ?
हाँ सर, तो तेरह गुड्स का S P six zero five, तो सर तेरह सौ के ऊपर छः सौ पाँच लगभग लगभग पचास परसेंट का आसपास होता है, लगभग, ज़्यादा नहीं, लगभग लगभग पचास परसेंट का आसपास होता है। कितना प्राइस इसका वैल्यू, तो देखते हैं सिक्स जीरो फाइव अपॉन तेरह सौ, ठीक है, गुना हंड्रेड, ये क्या होता है सर, ये हिसाब करेंगे तो कितना प्रतिशत वैल्यू में बेचा गया है, ठीक है, तो ये फिफ्टी से कम है, ठीक है, ये फिफ्टी से कम है, ध्यान लगाओ तो कितना हो जाएगा, हिसाब करते हैं तो जीरो जीरो कट गया, तेरह से काटेंगे तो तेरह पाँच पैंसठ होता है, तेरह, अच्छा तेरह चौके, तेरह चौके कितना होता है, तेरह चौके बावन, फिफ्टी टू, आठ एटी फाइव, तो तेरह पाँच पैंसठ होता है, तेरह छके सिक्स फोर्टी सिक्स चल जा रहा है, तो फोर्टी सिक्स परसेंट में आपने बेचा बराबर फोर्टी सिक्स पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, फोर्टी सिक्स परसेंट में बेचा बराबर लॉस कितना हुआ सर, हंड्रेड माइनस फोर्टी सिक्स, ये आपका हिसाब है, तो हंड्रेड माइनस फोर्टी सिक्स बराबर कितना होता है सर, फिफ्टी फोर के आसपास आएगा। कौन सा हो जाएगा सर, फिफ्टी फोर से थोड़ा सा नीचे हिसाब कर लो क्योंकि फोर्टी सिक्स से थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए था, तो fifty three point five is the correct answer. समझ में आ गए या फिर कोई दिक्कत है? आशा करते नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये पहले भी बोल चुके हैं आप, चलो देखते हैं सर। ये अभी करंट चला गया, अभी प्रॉब्लम देगा मशीन, ठीक है। क्या दिया हुआ है, an article was sold for a profit of fourteen percent, ठीक है, बहुत बहुत बढ़िया है। तो चौदह परसेंट प्रॉफिट में बेचा जाता है। Had it been sold for rupees one twenty one, अगर एक सौ इक्कीस में बेचा जाता है तो एक सौ इक्कीस लेस में, sold for rupees one twenty one less, a loss of eight percent would have been incurred. मतलब सर कितना होता है सर, देखो sold at a profit of fourteen percent में आपने बेचा, तो अगर 121 में लेस में बेचा जाता, ठीक है, sold for rupees one twenty one less, a loss of profit eight percent would would have been. बहुत बढ़िया, अच्छा ठीक है। If the same article would have been sold for rupees five thirty six point two five, अगर पाँच सौ छत्तीस दशमलव दो पाँच में बेचा जाता, then the profit oblique slash loss percent would have been. देखो ध्यान लगाओ, आर्टिकल को सोल्ड किया गया प्रॉफिट ऑफ फोर्टीन परसेंट में, ठीक है, उसके ऊपर आपने क्या किया, उसके ऊपर it had been sold for rupees one twenty one less, अगर एक सौ इक्कीस लेस में बेचा जाता तो लॉस हो जाता आठ परसेंट, ठीक है। तो सर ध्यान लगाओ, इधर का चौदह परसेंट और इधर का आठ परसेंट आपको मिल रहा है, मतलब समझ में आया। अगर सौ में हमने चौदह परसेंट प्रॉफिट में था, वहाँ से एक सौ इक्कीस घटाने पे आपका आठ परसेंट का लॉस हो जा रहा है, तो आपने कितना किया सर, सीपी के ये कॉस्ट प्राइस के ऊपर गुना चौदह और आठ कितना होता है, बाईस परसेंट अगर हिसाब कर रहे हो तो बराबर एक सौ इक्कीस आ जाता आपका आंसर।
क्या किया हमने, एक सौ इक्कीस रुपये लेस करने से हमें लॉस हो गया, तो ज़ीरो परसेंट ये था, चौदह परसेंट आप प्रॉफिट में स्टैंड करते थे। जैसे ही एक सौ बाईस परसेंट का लॉस हो गया, आप कहाँ स्टैंड किए, आपने स्टैंड कर गए यहाँ पे स्टैंड कर गए। कहाँ पे स्टैंड कर गए सर, आठ परसेंट लॉस पे, तो चौदह और आठ कितना होता है, बाईस परसेंट, तो सीपी का बाईस परसेंट बराबर एक सौ इक्कीस आ गया, खत्म कहानी। यहाँ तक सही है? हाँ सर सही है। अब बताओ एक चीज़ क्या करना है सर, क्या करना है, इसके ऊपर सीपी का हिसाब कर लेते हैं, तो कितना होता है सर, एक सौ इक्कीस अपन बाईस गुना सौ, हाँ सर, तो दो ग्यारह बाईस, तो दो पचास सौ, तो ग्यारह से ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, तो बराबर पाँच सौ पचास हो जाएगा। अगर आप उसी को पाँच सौ छत्तीस दशमलव दो पाँच में बेच रहे हो तो लॉस हो रहा है, हाँ सर लॉस हो रहा है, कितना प्रतिशत सर, पचास से thirty six point two five हटा देते हैं तो कितना, चालीस हटा दोगे तो दस, तो दस हटाओगे तो उसके बाद कितना आएगा, तेरह दशमलव दो पाँच, तो तेरह दशमलव सात पाँच, सॉरी तेरह दशमलव सात पाँच का लॉस हो रहा है किसके ऊपर, पाँच सौ पचास के ऊपर, कितना प्रतिशत, इंटू सौ कर लेता है, तो इस पॉइंट को हटाने के लिए जीरो जीरो हट गया, तो पाँच ग्यारह पचपन, तो एक सौ दस आता है, तो कितना होता है, पाँच दूना दस, पाँच सात पैंतीस और छत्तीस सैंतीस, पाँच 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 पच्चीस, तो यहाँ से फिर से आएगा सर कितना होता है, पाँच दूना दस, पाँच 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 दूना दस, ठीक है ख़त्म, पाँच दूना दस एकम ग्यारह, तो पाँच दूना दस पाँच पाँच पच्चीस और छब्बीस सत्ताईस पाँच पाँच पच्चीस, तो दो ग्यारह दूना बाईस, तो ग्यारह पाँच पचपन, तो पाँच बटा दो बराबर कितना होता है सर, टू पॉइंट फाइव परसेंट का कुछ भी हिसाब लॉस होगा, कुछ भी हिसाब हो हमें वो लॉस होगा। Option number C is the correct answer. बढ़िया बात है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये S S C C G L T R two thirteen September two thousand nineteen का क्वेश्चन, ठीक है, थोड़ा सा समझ लेते हैं क्या दिया हुआ है। A shopkeeper allows and eighteen percent discount, ठीक है, शॉपकीपर ने क्या किया, एटीन परसेंट डिस्काउंट अलाउ करते हैं on the marked price, marked price के ऊपर एटीन परसेंट डिस्काउंट अलाउ कर देते हैं, and still makes a profit of 23%. If he gains rupees 18.4040 on the sale of the article, then what is the mark price of the article? अब देखो sir, still makes a profit of 23%, किसी का 23% प्रॉफिट मतलब समझ में आ रहा है? हाँ सर, किसी किसका 23% प्रॉफिट सर, मार्क प्राइस के ऊपर 23 नहीं सर, सीपी के ऊपर 23% का प्रॉफिट हिसाब कर रहे हो, ठीक है, बढ़िया बात। हाँ सर, तो सर सीपी क्या हो जाएगा सर, सर सीपी हो जाएगा आपका one eight point four zero four zero upon कितना हो जाएगा सर, तेईस परसेंट का वैल्यू आ रहा है कितना, one eight point four zero four zero, तो अपॉन तेईस गुना सौ कर लेते हैं। हाँ सर सौ हो गया। तो सर ये पॉइंट हटाने के लिए हमें नीचे से कितना गुना करना पड़ेगा, एक दो तीन चार से जीरो से, तो दो जीरो दो जीरो कट गया, ये जीरो ये जीरो कट गया, तो सर क्या आ जाता है वैल्यू, तेईस से हो जाएगा, कटेगा सर, तेईस से कटेगा तो कितना हो सकता है, one eight four zero four को तेईस से काटते हैं तो तेईस एकम, आ, अच्छा तेईस से एकम से नहीं, दो आठ से चाहेगा, आठ तीन चौबीस का रिफर दो, आठ दूना सोलह, दो अठारह, वन एट्टी फोर हो गया, तो ज़ीरो फोर आता है, तो ज़ीरो फोर आ रहा है मतलब सर पॉइंट आ जाएगा, तो पॉइंट के लिए फिर ज़ीरो हो जाएगा, तो ये थोड़ा सा वैल्यू पेचीदा बन जा रहा है। क्यों पेचीदा बन जा रहा है? हम लोग इस तरीके से हिसाब नहीं करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा इसका पेचीदा बना दिया जा रहा है, नहीं करेंगे ऐसा। देखो शॉपकीपर 18% अलाउड्स करता है डिस्काउंट, मेरे को लग रहा है तो उससे जल्दी हो जाएगा सर। 18% मतलब सर 2% होता है दो बटा एक बटा पचास, तो अठारह परसेंट हो जाएगा नौ बटा पचास, ठीक है। अब ये मार्क प्राइस के ऊपर 18% डिस्काउंट देके सेलिंग प्राइस करता है एस पी ये, और सी पी ओरिजिनली कुछ भी होगा देखा जाएगा, ठीक है। तो मार्क प्राइस अगर 50 है तो सी पी के एस पी कितना है सर, 41 है, यहाँ तक सही है, समझ में आ गया? हाँ सर। अब बताओ क्या दिया हुआ है, still makes a profit of 23%, उससे क्या होता है फिर भी उनको 23% का प्रॉफिट होता है, तो 100 से 123, ठीक है। तो हिसाब लगाते हैं सर, इधर चार तीन बारह, तीन गुना तो पाँच तीन पंद्रह, तो इसको हिसाब लगाएंगे तो कितना आ जाएगा सर, डेढ़ सौ आएगा, एक सौ तेईस आएगा और ये 100 आएगा। यहाँ तक सही है, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है, तो बढ़िया बात है। अब देखो सर क्या दिया हुआ है sir, if he gains rupees one eight point four zero four zero, मतलब सर इन दोनों के गैप के गैप का हिसाब देखो सर, सी पी और एस पी का तेईस यूनिट, ठीक है, तो तेईस यूनिट के बराबर कितना दिया हुआ है सर, तेईस यूनिट बराबर one eight point four zero four zero. Then what is the mark price of the article, तो मार्क प्राइस कितना है, डेढ़ सौ है, तो अपन तेईस गुना कितना हो जाएगा सर, सर तेईस गुना आपका आ, कितना सर, डेढ़ सौ कर लेते हैं, हाँ सर डेढ़ सौ हो जाएगा। तेईस यूनिट का वैल्यू अगर ये आ रहा है तो कितना हो जाएगा सर, सर लगभग लगभग तेईस से कितना होता है सर, तेईस आपका आ, ये पॉइंट हटाते हैं तो ये फोर जीरो के लिए सर नीचे कितना आ जाएगा, एक दो तीन चार जीरो, तो एक दो कट गया सर, एक दो कट गया, तेईस से काटते हैं तो कितना होता है सर, तेईस से तीन छः छः तीन सॉरी आठ तीन चौबीस करी फिर दो, आठ दूना सोलह दो अठारह, तो सर आठ से आता है, ठीक है। तो एट हंड्रेड के आसपास ही कर लो, क्यों, क्योंकि सर फोर है ना लास्ट में, कोई दिक्कत नहीं है। तो एट हंड्रेड गुना पंद्रह कितना हो जाएगा, जीरो जीरो आठ पाँच चालीस का जीरो कैरी फॉरवर्ड चार, आठ एकम आठ चार बारह, तो बारह हज़ार के आसपास आ रहा है, ठीक है। तो बारह हज़ार लेकिन नीचे सौ, सौ है, हाँ सर सौ का दो जीरो कट गया तो एक सौ बीस के आसपास ही आएगा। Option number C should be the correct answer. हमें एकदम अप्रॉक्स पे काम चला लेना है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ, ठीक है। देखो सुधा ने क्या किया, SSC CGL tier two, फिर से टीयर टू का क्वेश्चन है। आज थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक लग रहा है आपको लेक्चर डिलीवर होने में, क्यों, क्योंकि पंद्रह मिनट हो चुका है लगभग लगभग करंट चल चुका है, जा चुका है, इतना करंट नहीं जाता यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा है, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का इतना प्रॉब्लम नहीं होता है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है मतलब कुछ ना कुछ दिक्कत आया है। देखो सुधा क्या किया, eighty articles at a same price, तो अस्सी आर्टिकल को किसी प्राइस में खरीदा गया, ठीक है, बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग नहीं पता कितना में। She sold some of them at eight percent profit, remaining at twelve percent loss, resulting in an overall profit of six percent. The number of the item sold at eight percent profit. तो ये बहुत ही बढ़िया है। देखो ये हिसाब आप एलिगेशन से भी कर सकते हो और बाकी प्रोसेस से भी कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा एलिगेशन से ही कर लो, उससे आसानी हो जाएगा। देखो किसी में प्रॉफिट है एट परसेंट का और बाकी में लॉस है बारह परसेंट का, तो माइनस बारह लिख दिए, टोटल में प्रॉफिट है प्लस सिक्स का, ठीक है। तो हिसाब लगाते तो इन दोनों का गैप है दो, इन दोनों का गैप कितना बारह चौके अठारह, ठीक है, तो अठारह, तो एटीन रेशियो टू बराबर नाइन रेशियो वन आता है। तो नौ प्लस एक यूनिट के वैल्यू बराबर कितना आता है एट्टी आर्टिकल्स, तो सर एक यूनिट के वैल्यू बराबर आठ आर्टिकल्स आता है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया है। अब देखो सर एक चीज़ हमें समझना है, the number of the item sold at eight percent profit. Sir eight percent profit वाला तो ये लिखे थे, तो एट परसेंट वाला नौ यूनिट, नौ आठ बहत्तर वाला टोटल सेवेंटी टू यूनिट को इस हिसाब से बेचा गया था। Option number C is the correct answer. कोई दिक्कत इसमें, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। SSC CGL TR two thirteen September two thousand nineteen में पूछे गए थे। If the selling price of an article is thirty two percent more than its cost price, मतलब sir SP of an article is thirty two percent more than its cost price. तो सर समझो मेरी बात को, सेलिंग प्राइस क्या है, एसपी सीपी से selling price of thirty two percent more than CP से थर्टी टू परसेंट ज़्यादा, मतलब ये तो नॉर्मल चीज़ है सर। बत्तीस परसेंट का वैल्यू कितना होता है सर, चार परसेंट का वैल्यू होता है एक बटा पच्चीस, तो बत्तीस परसेंट का आठ बटा पच्चीस, ठीक है। The discount on its mark price is twelve percent, then what is the ratio of its cost price to mark price. तो मार्क प्राइस के ऊपर डिस्काउंट कितना दिया नहीं पता है sir. S P C P M P हिसाब कर लेते हैं, तो M P S P C P ये क्रोनोलॉजी में हम लोग लिखते हैं, ठीक है। तो मार्क प्राइस में कुछ था, एस पी में कुछ हुआ, क्या पता सर। बारह परसेंट का वैल्यू कितना है सर, बारह परसेंट का वैल्यू दिया हुआ है, आ, चार परसेंट का होता है सर एक बटा पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, तो तीन बटा पच्चीस, ठीक है। मतलब अगर मार्क प्राइस पच्चीस था तो एस पी कितना हुआ, बाईस हुआ। अच्छा और क्या दिया हुआ है सर, एस पी देखो सर आठ पाँच तेरह तैंतीस, ठीक है, ध्यान लगाते हैं। देखो sir cost article is thirty two percent more than its cost price, thirty two percent more मतलब सर सीपी अगर पच्चीस था, पच्चीस आठ तैंतीस हो जाएगा एसपी। अच्छा ठीक है, तो पच्चीस ये यहाँ पे लिख लेते हैं, तो सर तीन ग्यारह तैंतीस, यहाँ से तीन से गुना करेंगे, यहाँ पे दो से गुना करेंगे, पच्चीस या पचहत्तर इस टू, यहाँ से कितना होता है सर तैंतीस दूना छाछठ इस टू, इधर कितना होता है सर दो से गुना पचास हो जाएगा। बढ़िया बात, हमें क्या मांगा था, what is the ratio of the cost price and to the mark price. Sir cost price और मार्क प्राइस का रेशियो पचास और सेवेंटी फाइव, तो पच्चीस दिया पचहत्तर, पच्चीस पच्चीस दूना पचास, थ्री इस टू टू, ये एक तरीका हुआ, ठीक है, बढ़िया बात।
हम अभी दूसरा तरीका आपको समझाते हैं। थ्री इस टू टू कहाँ है, टू इस टू थ्री दिया हुआ है, option number C is the correct answer. इसको घुमाना है, सीपी के साथ आपको मार्क प्राइस कर निकालना था, टू इस टू थ्री हो जाएगा। हम अभी आपको दूसरा तरीका दिखाते हैं। दूसरा तरीका मतलब सर अभी समझो, हम नॉर्मल जो इसमें इस क्वेश्चन में परसेंटेज फ्रैक्शन वैल्यू का उतना हिसाब नहीं करना पड़ता अगर थोड़ा सा आपका कैलकुलेशन अच्छा है तो। तो किस तरीके से करोगे सर, बहुत ही बढ़िया बात है। देखो सर क्या दिया हुआ था, मार्क प्राइस के ऊपर आप बारह परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हो, ठीक है, मार्क प्राइस के ऊपर बारह परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हो। सर मार्क प्राइस अगर हम लोग हम लोग कर ले सौ रुपये, तो आप डिस्काउंट देके कितना में बेच रहे हो सर, एसपी कितना हो रहा है सर, एसपी बराबर आपने एट्टी एट में बेच दिया, बारह परसेंट का छूट दे रहे हो ना, डिस्काउंट दे रहे हो, हाँ सर। उससे क्या हुआ, कॉस्ट प्राइस के ऊपर थर्टीन थर्टी टू परसेंट का आपको प्रॉफिट हो जाता है। Selling price of an article is thirty two percent more than its cost price. तो सर सीपी के एक सौ बत्तीस बटा सौ बराबर एसपी दिया हुआ है, ठीक है। तो एसपी के जगह पे हम लोग लिख सकते हैं CP equals to one thirty two CP upon hundred. तो सर सीपी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा सर, ये बहुत ही बढ़िया है, कैसे निकाले सर, देखो चार तीन बारह, चार तीन बारह, सर चार दूना एटी एट, सर ग्यारह दूना ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह दूना बाईस, तो दो सौ बटा तीन आ जाता है सीपी। एमपी और सीपी के, सीपी और एमपी के रेशियो निकालने के लिए बोला था ना, हाँ सर सीपी अपॉन एमपी, तो कितना हो जाएगा सर, दो सौ बटा तीन रेशियो तीन गुना हंड्रेड, तो तीन सौ, तो जीरो जीरो कट गया, दो बटा तीन आ गया ratio. Option number C is the correct answer, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। आप सभी का दुआ का, आप सभी का दुआ काम में आ गया, करंट आ गया, इलेक्ट्रिसिटी आ गया, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी नहीं करंट होता है, इलेक्ट्रिसिटी टोटल सिस्टम हो जाता है, ठीक है। अभी हिसाब कर लेते हैं क्या दिया हुआ देख लेते हैं। ए परसेंट, ये सीजीएल टीयर टू का क्वेश्चन है सर। टीयर टू का क्यों करवा रहे हो, अगर हम लोग एक चैप्टर पकड़ रहे हैं तो हम लोग टारगेट किए सीजीएल, CHSL, CPO, जितना सारा क्वेश्चंस हम कलेक्ट कर पाए सभी को लेके आ गए, और एक चैप्टर जैसे ही करेंगे पूरा फुल्ली कवर कर देंगे ताकि आपको एक साथ मिल जाए। लगातार चैप्टर अगर करना है, कोई भी डाउट चैप्टर रहा तो आप उसी को कर लीजिए खाली, ऐसा नहीं टारगेटेड बैच पे जैसे मैं इसके बाद सीजीएल का अब जब हो जाएगा, CHSL का तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी चल रहा है, बहुत पहले हुआ था, उसके बाद कुछ बचा हुआ था उसको फिर से कंडक्ट किया जा रहा है, ठीक है। जैसे ही सीजीएल आपका ख़त्म हो जाएगा उसके बाद टीयर टू के लिए अलग से चैप्टर आएगा, चैप्टर वाइज टीयर टू का क्वेश्चंस जो बेस्ट क्वेश्चन रहेगा हम लोग हर रोज़ हर एक चैप्टर का सौ सौ करके क्वेश्चन करेंगे, हर रोज़ नहीं पच्चीस करके क्वेश्चन करेंगे, और या फिर पचास करके देख लेते हैं। तो हंड्रेड बेस्ट क्वेश्चन लेके आएंगे, टीसीएस का जितना सारा क्वेश्चन उसको लेके, प्रीवियस का जितना सारा क्वेश्चन उसका लेके, और पच्चीस मेरा क्वेश्चन रहेगा। हर एक सेट में मैं खुद से क्वेश्चन बना के आपको दूंगा, ठीक है। उसका लेवल थोड़ा सा अलग होगा, उस सीरीज़ का हम लोग कंटिन्यूटी करेंगे और साथ में उस टाइम पे चलाया जाएगा। ये सीजीएल ख़त्म होने के बाद ही आपका आएगा, क्योंकि एक सीरीज़ चलते चलते हम दूसरा सीरीज़ पे जंप नहीं करेंगे। जीडी का आपका, एसएससी जीडी का आपका सीरीज़ चालू हो जाएगा प्रीवियस ईयर का, जो हम सुबह अपलोड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे तीन कम तीन टोटल हो जा रहा है, या फिर बीस करके क्वेश्चन करेंगे टी आर टू का, ठीक है। तब जाके हमारा प्रॉब्लम नहीं होगा, कोई टाइम का दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है, बढ़िया बात। और अगर ठीक ठाक रहा तो हम लोग GROUP-D का जितना चैप्टर वाइज है पूरा ख़त्म करने के बाद भी हमारे पास बहुत टाइम बच जाएगा और तब जाके सेट वाइज हम लोग प्रैक्टिस कर पाएंगे, ठीक है। जो जो GROUP-D दे रहे हो आप एक सेकंड में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप GROUP-D दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो। A person marks his goods at X percent above the cost price, ठीक है, हमें कुछ दिक्कत नहीं है, इसको थोड़ा सा भूल जाते हैं, ठीक है, ख़त्म कहानी। अच्छा अब बताओ क्या बोला गया, allows a discount of thirty percent on the mark price. अगर मार्क प्राइस सौ था तो डिस्काउंट कितना देता है, थर्टी परसेंट, मतलब सत्तर में बेचता है, तो एस पी सत्तर हो गया, मार्क प्राइस सौ था। If his profit is five percent then the value of X will be, मतलब सर सी पी अगर सौ है तो एक सौ पाँच हो जा रहा प्रॉफिट, एस पी हो जा रहा एक सौ पाँच, ये सी पी है। क्यों पाँच परसेंट का प्रॉफिट ना, हम जीरो खाली नहीं काटे, देखो सत्तर से सत्तर से काटेंगे तो सात दस सत्तर होता है, सॉरी, और इसका कितना होता है सात एकम सात, आठ नौ दस, सात पाँच पैंतीस, ठीक है। तो इस, इस पंद्रह को भी पाँच और तीन में डिवाइड कर सकते हो, तो इसको पैंतीस दूना सत्तर कर सकते हो, इसमें हमें तीन से गुना करना पड़ेगा, इसमें दो से, ठीक है, दस दूना बीस, पाँच दूना दस, तो क्या हो जाएगा सर तीन सौ मार्क प्राइस, एस पी कितना हो रहा है सर इक्कीस दो सौ दस आ रहा है, और दो सौ आ जा रहा है आपका सी पी। हमने जीरो को थोड़ा सा ले लिए हिसाब के सुविधा के लिए। Then the value of X will be, X मतलब हमने मार्क प्राइस सीपी से कितना बड़ा चढ़ा के लिख दिए थे सर, सर कुछ नहीं, जैसे शॉपिंग मॉल में बड़ा चढ़ा के लिखा जाता है, दो सौ के ऊपर आपने बढ़ोतरी कर दिया सौ परसेंट का, सौ रुपये का, किसके ऊपर दो सौ के ऊपर, कितना प्रतिशत इंटू सौ कर लेता है, तो सौ दो सौ काट काट देता है, दो पचास सौ, तो फिफ्टी परसेंट आपने इन्हेंस करके प्राइस को लिखा था। Option number A should be the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करता नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये SSC CGL tier two two thousand nineteen का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये सीरीज़ हमारा चलता रहेगा, इसके बाद हम लोग एक्स्ट्रा ऐड करेंगे जब ये सीरीज़ ख़त्म हो जाएगा तब, ठीक है। अगर लगा कि नहीं आपका कोई डाउट वाला चैप्टर आप नहीं बता रहे हो, जैसे टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस इसके बाद है, उसके बाद अगर आप कोई चैप्टर नहीं बता रहे हो और टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस खत्म होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग चैप्टर वाइज टी आर टू के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो ध्यान लगाते हैं, उतना ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते, अभी जहाँ पे हैं वहीं पे प्रैक्टिस करते हैं। Sujata marked an article 36% above the cost price and allows a discount of 40% on the marked price, the loss percentage is. देखो एक चीज़ दिमाग लगाता है कि 36% अगर हमने कुछ हिसाब करने का कोशिश भी किया फ्रैक्शन में, चार नौ छत्तीस होता है, नौ बटा पच्चीस आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें हिसाब करने में कोई प्रॉफिट नहीं आएगा। कुछ प्रॉफिट होगा? नहीं सर, नहीं होगा। अब देखो ध्यान लगाते हैं, ये मार्क प्राइस है, ये सीपी है, ठीक है। आर्टिकल को above the cost price, cost price के ऊपर तो सीपी यहाँ पे लिख देते हैं, तो सीपी के ऊपर कितना लगाए, तो सीपी के ऊपर 100 अगर सीपी था तो 136 बना दिए। And allows a discount of 40%, तो एसपी कितना हो रहा है, तो इसका 40% हिसाब करता है, तो 40% मतलब दो दूना चार, दो पाँच दस, तो सच एक सौ छत्तीस गुना दो मतलब कितना होता है, तेरह दूना छब्बीस, छः दूना बारह, तो टू सेवेंटी टू अपन फाइव आ जा रहा है, हाँ सर फाइव आ जा रहा है। इस पाँच को गुना कर दो तो टू सेवेंटी टू और तेरह पाँच पैंसठ और छः पाँच तीस, तो सिक्स एट्टी और पाँच सौ, ठीक है। देखो गलती कहाँ पे हो रहा है, हमने क्या किया, allows a discount of forty percent, बढ़िया बात, तो फोर्टी परसेंट डिस्काउंट मतलब दो बटा पाँच बराबर, तो ओरिजिनली एसपी कितना हो जाएगा सर, तीन बटा पाँच होना चाहिए था ना, हाँ सर, तो तीन से गुना करते तो ये वन थर्टी सिक्स गुना वन थर्टी सिक्स गुना तीन होना चाहिए था, ठीक है। तो ये कितना होना चाहिए था सर, वन थर्टी सिक्स गुना तीन, और ये होना चाहिए था जैसे हिसाब आया वैसा हिसाब, ठीक है। तो लॉस परसेंटेज कितना, तेरह तिया उनतालीस, छः तीन अठारह, आठ कैरी फॉरवर्ड वन, और इधर चार सौ आठ, पाँच सौ बीस के सामान को आपने बेचा चार सौ आठ में, तो लॉस कितना हो रहा है सर, इधर आठ रुप आठ से काटते हैं तो कितना होता है, आठ दूना दस और एक आ गया तो एक, तो एक सौ बारह रुपये का आपको लॉस हो रहा है। किसके ऊपर हो रहा है सर, पाँच सौ बीस के ऊपर हो रहा है। आपने सही किए हिसाब सर, देखते हैं थोड़ा सा, पाँच से गुना करो पाँच सौ के ऊपर होगा, तो ये हिसाब थोड़ा सा गलत हो रहा था। तो कितना लॉस हो रहा है सर, आठ दूना दस, एक आता है तो नौ, तो नाइन्टी टू का लॉस हो रहा है। हमने सही किए या फिर हिसाब गड़बड़ किए? नहीं सर सही किए। किसके ऊपर हो रहा है, पाँच सौ के ऊपर, कितना प्रतिशत इंटू सौ कर लेता है, पाँच का हटा दे तो कितना होता है सर, पाँच कम पाँच, पाँच आठ चालीस, अठारह दशमलव कुछ के आसपास आ रहा है, अठारह दशमलव कुछ बराबर सी आ रहा है। ये फ्रैक्शन वैल्यू से भी आप कर सकते थे। हमने क्या किया, इसको हिसाब थोड़ा सा समझ लीजिए, सीपी, एमपी और एसपी में हिसाब किए क्या कि हमने कह दिया कि हमें छोटा करके ज़रूरत नहीं, फ्रैक्शन वैल्यू में हम नहीं करेंगे। छत्तीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू में आसानी से हो जाता है, लेकिन ये एक ऐसा डेटा दिया हुआ है फिर से गुना करना पड़ेगा, बड़ा करना पड़ेगा। तो सर हमने क्या किया सर, सौ रुपये का सीपी रखा, मार्क प्राइस करके एक सौ छत्तीस बना दिए, एक सौ छत्तीस के ऊपर डिस्काउंट अलाउ किए हमने, क्या दो बटा पाँच डिस्काउंट किए, तो तीन बटा पाँच में बेचेंगे, जो कि हमने दो बटा पाँच कर लिए थे गलती से, तो तीन बटा पाँच कर दिए, खत्म कहानी। तो हिसाब लगाओ, हिसाब लगा के कितना आता है देख लो, बस यहीं तक, ठीक है।
देखो ये भी SSC CGL tier two का क्वेश्चन है, थोड़ा सा हम लोग टीयर टू का क्वेश्चन कर रहे हैं ताकि दिमाग खुल जाए एक बार। हालांकि इतना ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक बार दिमाग खुल जाएगा तो आपको आसान क्वेश्चन और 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 आसान लगेगा, ठीक है। ये और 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 कहाँ सुने थे आप ज़रूर बताइएगा, आपको पता है तो, ठीक है। तो देखते हैं क्या दिया हुआ है। ये पार्सन सेल करता है एन आर्टिकल को 16% बिलो इट्स कॉस्ट प्राइस पे, ठीक है। ये एसपी है, ये सीपी है, तो 100 अगर सीपी था तो उन्होंने 16% का घाटा देके बिलो द कॉस्ट प्राइस पे बेच दिया, तो सर 16 हटाते हैं तो कितना होता, 84 में बेच दिया। Had he sold it for rupees 33 more, तो अगर वो यूनिट लिख लेते हैं, यूनिट के साथ अगर वो तैंतीस रुपये ज़्यादा से बेचते, he would have gain 14%, तो 14% गेन होता, तो 114 यूनिट हो जाता, तो वैल्यू 114, 14% गेन होता मतलब सर 114 यूनिट हो जाता प्रॉफिट, ठीक है। हमें क्या निकालना है कि हमें 25% का गेन चाहिए, he should sell the article, तो ये तब एसपी, तो यहाँ से हिसाब करो सर 84 आठ से आठ तीन ग्यारह, तीस, तीस के वैल्यू, सॉरी तीस यूनिट के वैल्यू बराबर 33 आ रहा है, तो एक यूनिट के वैल्यू बराबर 33 अपन तीस आता है, ठीक है, यहाँ तक सही है। ही अगर उसमें 25% का तो 100 का सीपी निकाल देता है, तो तैंतीस अपॉन तीस गुना 100 यूनिट सीपी पकड़े थे ना, तो उसका वैल्यू निकालते तो तीन ग्यारह तैंतीस, तो 110 आ जा रहा है ओरिजिनल वैल्यू। 110 के ऊपर हमें क्या निकालना है, प्रॉफिट निकालना है, किसका, 25% का प्रॉफिट, मतलब 25 चौके 100, तो एक बटा चार मतलब पाँच बटा चार का प्रॉफिट निकालना है। तो हिसाब करते हैं तो 550 बटा चार कितना होता है, चार कम चार, चार तीन बारह, तेरह चौदह पंद्रह, चार सौ चार सात अट्ठाईस दशमलव चार पाँच बीस, तो one thirty seven point five के प्रॉफिट हो जाएगा, रुपीज़ में बेचेगा या फिर सेलिंग प्राइस हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ देख लेते हैं सर। हाँ सर देख लेते हैं। SSC CGL TR 2 13 September 2019 का question, how many kgs of salt costing rupees 28 per kg must be mixed with 6.6 kg of salt costing rupees 16 per kg, so the selling price of the mixture is 29.90, there is a gain of 15%. ये थोड़ा सा हिसाब थोड़ा सा पेचीदा बना देगा। कैसे सर, देखो एक चीज़, हमें नहीं पता है कितने में मिक्स कर रहे हो, ठीक है। उनतीस नब्बे में बेचने पर आपको प्रॉफिट हो जा रहा है पचास, पंद्रह प्रतिशत का प्रॉफिट हो रहा है। तो ओरिजिनल प्राइस कितना हुआ सर, उनतीस नब्बे गुना एक सौ बटा एक सौ पंद्रह कर लेते हैं। हाँ सर, तो पॉइंट कटाते तो जीरो हो गया, पाँच दूना दस, पाँच तीन पंद्रह, ठीक है, पाँच से पाँच पाँच पच्चीस, छब्बीस सत्तर, पाँच पाँच आठ कितना, पाँच नौ पैंतालीस, और कितना हो रहा है सर फोर्टी फाइव, चार पाँच आठ चालीस, तो फाइव नाइन्टी एट, तो तेईस से कितना होता है सर, तेईस दिया तीन तीन दूना छः सिक्सटी नाइन, तेईस तेईस दूना कर लेता है सर, ठीक है, तेईस दूना छब्बीस, छियालीस, सॉरी फोर्टी सिक्स, तो एक तीन आठ, तो कितना होता है सर? तेईस छः तीन अठारह, तो तेईस छः छब्बीस हो जाता ओरिजिनल प्राइस मिक्सचर के। अब देखो हिसाब लगाता है, अट्ठाईस रुपीज़ प्रति केजी के साथ सोलह रुपये प्रति केजी को कितना रेशियो में मिक्स किया जाए कि छब्बीस बन जाएगा। सर ये दो होगा, ये दस होगा, तो सर फाइव रेशियो वन में मिक्स करना पड़ेगा, ठीक है। How many KG of salt, तो सर एक रेशियो के वैल्यू बराबर छः दशमलव छः दिया हुआ है, तो पाँच रेशियो के वैल्यू कितना हो जाएगा सर? पाँच छः के तीस, पाँच छः के तीस, तो कितना आ जाएगा सर? सर तैंतीस के जी आपको मिक्स करना पड़ेगा। Option A should be the correct answer, ठीक है। ये बहुत ही बेहतरीन सा सवाल था, इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए था आपको। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। जैसे ही आप समझ जाओगे तब जाके आपको कोई दिक्कत नहीं है। देखो आप अब इतना फास्ट क्वेश्चन चलेगा, इसमें आप हिसाब नहीं लगा पाओगे कि इतना जल्दी कैसे हो रहा है। देखो एक SSC CGL six June two thousand nineteen का क्वेश्चन है, क्या दिया हुआ है? A person sold an article at a loss of eight percent, आठ परसेंट के लॉस में बेचता है। He had he sold at a gain of ten point five percent, he would have received rupees ninety two point five zero more. To gain twelve percent he should have sold it for. अब देखो सर, एक परसेंट ने आठ परसेंट का लॉस में बेचा, तो उसको अगर दस दशमलव पाँच प्रतिशत का प्रॉफिट में बेचता तब जाके उनको कितना मिलता, तो टोटल जाके ninety two point five zero rupees profit होता। ये कहाँ से नाइन्टी टू दिख रहा है? अच्छा थोड़ा सा सही से लिख लेते हैं sir, ninety two point ninety two point five zero rupees profit में मिलता। अब इन दोनों का साम निकालते तो कितना होता सर? 18.5 परसेंट का वैल्यू आपको कितना दिया हुआ है, बराबर 92.50 के समान दिया हुआ है। तो इसको हटाते हैं तो परसेंट का, अच्छा सौ प्रतिशत का वैल्यू निकाल लेते हैं, तो अपन 18.5 गुना सौ, अच्छा इस पॉइंट को हटाते हैं सौ के कारण, इधर का पॉइंट हटाते हैं तो ऊपर दस हो जाएगा सर, पाँच पाँच से हो जाएगा सर, अठारह पाँच नब्बे होता है, पाँच पाँच पच्चीस, तो पाँच गुना तो पचास गुना कर लेते हैं तो कितना होता है सर, पाँच सौ आ जाता है। ओरिजिनली सीपी कितना है सर, पाँच सौ है, तो सर पाँच सौ उसका अगर प्राइस है तो ध्यान लगाओ उसमें बारह परसेंट का गेन निकालना है, तो सर गुना बारह मतलब एक सौ बारह बटा सौ कर लेता है, तो सर पाँच से काटते तो कितना हो जाएगा सर, पाँच ग्यारह पचपन, पाँच दूना दस, तो sir five sixty is the correct answer. कहाँ है ऑप्शन? देखो सर बी पे छुपा हुआ बैठा है बाबू, option number B is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करते कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Bought an article rupees five four double zero दिख रहा है नहीं सर, थोड़ा सा कट जा रहा है, थोड़ा सा सही करो। हाँ सर फाइव फोर डबल जीरो में बॉट करता है एंड सोल्ड कर देता है कितने, लॉस ऑफ थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट के लॉस में बेच देता है। बहुत बढ़िया। What with with the is amount he bought another article.
and sold it again sixty at a gain of sixty percent. What was his overall percentage gain percent और लॉस परसेंट? Sir ये तरीका या तो आप A plus B plus A B upon hundred लगाओगे, क्यों? क्योंकि सक्सेसिव वाला हिसाब हो रहा है। पाँच हज़ार चार सौ के ऊपर आपने तीस परसेंट का लॉस कर लिए, उसके बाद उसी प्राइस के ऊपर आपने साठ प्रतिशत का गेन कर लिए, ओवरऑल कितना है ये हिसाब करना। तो तीस माइनस साठ प्लस ये कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो तीस गुना साठ अपन हंड्रेड, तो हमेशा ही लॉस ही होगा, तो माइनस तीस और इधर माइनस छः तीन अठारह, तो कितना होता है सर, फोर्टी एट परसेंट का लॉस हो जाएगा। हमने सही किए? नहीं सर, थोड़ा सा हिसाब करते हैं। ये तीस का माइनस में था सर, तीस का माइनस में था, गलत लिख दिए, तो माइनस तीस प्लस साठ माइनस तीस गुना साठ अपन हंड्रेड अपन हंड्रेड, तो ये कितना हो जाएगा सर, तीस माइनस छः तीन अठारह बराबर बारह परसेंट का आपका गेन हो जाएगा। ये लॉस नहीं होगा, गेन होगा। हमने गलती से साठ को लॉस पकड़ लिया था, तो गेन आ जाएगा। Option number B is the correct answer. बढ़िया बात। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्या कह रहा है, ये कह रहा है SSC CGL tenth June two thousand nineteen में हम आए थे, आप बना के दिखाओ हमको। अच्छा बहुत बढ़िया, हम लोग बना लेंगे। कैसे बना लेंगे, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। दो article sold for rupees one zero three eight four each, one one seller gain eighteen percent and on other lose twelve percent, what is the overall gain on loss. तो एक में अगर गेन करता है अठारह प्रतिशत और दूसरे में अगर बारह प्रतिशत का लॉस होता है तो ओवरऑल गेन और लॉस हिसाब करना पड़ता है। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो दस हज़ार तीन सौ चौरासी में बेचा गया, तो सर ये परसेंटेज टोटल कितना हो जाएगा हिसाब, ओवरऑल गेन और लॉस कितना रुपए का, तब जाके हिसाब थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है। देखो सर इसमें कितना हुआ सर, अठारह प्रतिशत का लॉस हुआ, मतलब सर अगर सीपी सपोज एक्स था तो एक्स को कितने में बेचा गया था सर, ये 82 में बेचा गया था सर, एक्स गुना 82 अपॉन हंड्रेड में बेचा गया, तब जाके दस हज़ार तीन सौ चौरासी आया एक में। दूसरे केस में अगर इसका प्राइस वाई था, सीपी था वाई, तो उसको लॉस कितना हुआ, बारह प्रतिशत का लॉस हुआ, तो इसमें गेन सॉरी अठारह प्रतिशत का गेन था, तो एक सौ अठारह बटा सौ में बेचा गया, एक सौ अठारह बटा सौ में बेचा गया, और इसमें बारह प्रतिशत का लॉस बराबर सर एट्टी एट गुना एट्टी एट अपॉन हंड्रेड में बेचा गया, तब जाके दस हज़ार तीन सौ चौरासी वैल्यू आया। ये अगर समझ लिए ना तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही चुटके वाला काम है, थैनोस के जैसे चुटकी मारोगे क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये रेशियो प्रोपोर्शन से भी आप कर सकते हो, रेशियो प्रोपोर्शन नहीं फ्रैक्शन वैल्यू से भी आप कर सकते हो, उससे आसानी भी होता है। लेकिन हम आपको ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये डेटा कैसे निकालते हैं। ठीक है, यहाँ से आता है, फिर एक्स और वाई निकालना और कितना लॉस होता है हिसाब कर लेना, खत्म कहानी। ये एक तरीका बन गया आपके लिए। अब नॉर्मली हम लोग थोड़ा सा दूसरे तरीका का प्राणी है ना, तो एग्जाम में थोड़ा सा दूसरे तरीका अप्लाई करता है। ठीक है, तो देखो सर क्या दिया हुआ, अठारह प्रतिशत का वैल्यू कितना होता है सर, नौ बटा पचास लिख सकते हैं। हाँ सर, दोनों अठारह दो पचास सौ। अच्छा सर बारह परसेंट का वैल्यू कितना लिख सकते हो, तीन बटा पच्चीस लिख सकते हैं। हाँ सर, खत्म कहानी। अब देखो सर सी पी, सी पी और ये इधर कितना है सर, प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और लॉस, ठीक है, प्रॉफिट और लॉस हिसाब करके एस पी हिसाब कर लेता है। ठीक है, प्रॉफिट और लॉस को हिसाब करता है, ठीक है, ख़त्म कहानी। हम सीपी और एसपी का हिसाब लगाना। देखो sir सीपी क्या है, हमें सीपी दिया हुआ है, यहाँ पे थोड़ा सा पेचीदा बन जा रहेगा। क्यों? क्योंकि सर एक का पचास है, हाँ सर, तो कितना होता है सर प्रॉफिट, नौ रुपये का प्रॉफिट होता है, ये वाला प्रॉफिट था, ये वाला लॉस था, तो कितना होता है sir S P fifty nine होता है। इसमें हिसाब लगाता है, पच्चीस था, कितना होता है सर लॉस, तीन रुपये का लॉस होता है, कितना होता है एस पी, पच्चीस हो जाता है, पच्चीस से तीन मतलब बाईस हो जाएगा। हाँ, अब इन दोनों का सही से इक्वल करने का तरीका आ गया। कितना तरीका आ गया सर, इधर फिफ्टी नाइन है और इधर आता है आपका रेशियो को समान करना है, ठीक है, तो इधर आता है बाईस, तो फिफ्टी नाइन से कुछ आता है कॉमन नहीं सर, तो फिफ्टी नाइन को बाईस से गुना करोगे तो नौ दूना अठारह कैरी फॉरवर्ड वन, पाँच दूना दस से कम ग्यारह, ठीक है, तो एक सौ अठारह का तो कितना हो जाएगा सर, एक सौ अठारह फिर आता है, हाँ sir one two eight nine आ जाएगा, one two nine eight sorry. तो इन दोनों को इसको बाईस से गुना करो, इसको फिफ्टी नाइन से गुना करो तो बैलेंस हो जाएगा, तो बाईस से गुना करेंगे तो पचास गुना हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा सर। अच्छा सर सीपी का थोड़ा सा हिसाब क्यों लगा रहे हो, अच्छा ठीक है हिसाब लगाता है थोड़ा सा और फिर समझता है क्या हो जाएगा सर। इसमें हिसाब होता है, हमें क्या करना था, लिखो what is overall gain और लॉस। इन दोनों एसपी को अगर इक्वेट करेंगे तो ये वैल्यू आ जाना चाहिए इक्वेट होके, हाँ सर। तो सर लॉस कितना होता है सर, बाईस नौ, नौ दूना अठारह और नौ दूना अठारह मतलब वन नाइन्टी एट का लॉस होता है, और एसपी कितना होता है sir one two eight nine eight का, ठीक है, इसमें भी वन टू नाइन एट का आएगा, जबकि सर पाँच तीन पंद्रह, नौ तीन सत्ताईस, तो सत्ताईस का कैरी फॉरवर्ड दो, पाँच तीन पंद्रह, दो सत्रह, वन सेवेंटी सेवन यहाँ तक हो गया, ठीक है, बढ़िया बात है। अच्छा बढ़िया बात है। अब बताओ एक चीज़, आपको क्या दिख रहा है कि वन टू एट नाइन बराबर one zero three eight four, देखो sir one zero three eight four data दिया हुआ है ना, तो दस हज़ार तीन सौ चौरासी के समान, तो वन टू नाइन एट बराबर कितना होता है दस हज़ार तीन सौ चौरासी, तो कितना गुना आ रहा है सर, कुछ नहीं, देखो आ, इसका आ, एक दो एक दो हटाते हैं तो बारह से बारह आठ नाइन्टी सिक्स, तो आठ से गुना करो, तो बारह आठ से गुना करो, आठ आठ चौंसठ, चार कैरी फॉरवर्ड छः, आठ नौ बहत्तर और छः सेवेंटी एट कैरी फॉरवर्ड सात, आठ दूना सोलह और सात कितना होता है सर, सोलह और सात तेईस कैरी फॉरवर्ड दो, आठ एकम आठ दो दस, तो one zero three eight four आ गया, तो इसका आठ गुना आ रहा है। तो हमें ये कितना मिला था, ये प्रॉफिट मिला था, ये लॉस मिला था, ओवरऑल कितना हुआ था सात एकम आठ, सात दो नौ, इक्कीस का प्रॉफिट हुआ था। तो प्रॉफिट इक्कीस रुपए का हुआ था, लेकिन उसका आठ गुना होना चाहिए, आठ एकम आठ, आठ दूना सोलह, एक सौ अड़सठ रुपये का प्रॉफिट होना है। कहाँ है option number D should be the correct answer. जब तक नहीं समझोगे ये तब तक आपको कोई दिक्कत नहीं हो सकता, क्वेश्चन भी आपसे नहीं बन सकता। बढ़िया बात है। तो अगर हमें परसेंटेज मांग लेता तो क्या होता सर, 168 का हिसाब कर लेते, किसके ऊपर, सीपी के ऊपर हिसाब कर लेते। चलो ऐसा ही क्वेश्चन आएगा आगे, आगे भी आएगा आपके लिए।
देखो SSC CGL 11 जून 2019 में पूछे गए थे, क्या दिया हुआ है, टू आर्टिकल्स, यहाँ पे देखो sir two articles are sold for rupees one zero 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 five में बेचा गया और कितने में, ऑन ऑन वन, अच्छा ठीक है, अब फिर से एक ही क्वेश्चन, सॉरी 10005 में बेचा गया। On one the seller gain 15%, on other he losses 13%. What is overall gain और लॉस परसेंट, करेक्ट टू डेसिमल प्लेसेस तक। बढ़िया है, ठीक है। हम लोग इसका दूसरा तरीका भी निकालेंगे, धीरे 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 करके थोड़ा सा दूसरा तरीका निकालेंगे, लेकिन पहला तरीका समझते हैं। पंद्रह प्रतिशत का वैल्यू कितना होता है सर, तीन बटा बीस, ठीक है। अब दूसरा तरीका सर तेरह तेरह परसेंट का कितना होता है सर, तेरह परसेंट तेरह बटा सौ, इसका कुछ नहीं होता, ये प्रॉफिट है ये लॉस है, ठीक है। अब देखो सर सीपी में से ये प्रॉफिट प्लस और माइनस लिख लेते हैं और एसपी लिख लेते हैं, ठीक है। सीपी कितना था सर, बीस था, तीन रुपये का प्रॉफिट हुआ प्लस थ्री, एसपी कितना हुआ तेईस हुआ सर। प्रॉफिट सीपी कितना था सौ रुपये का, लॉस कितना हुआ तेरह रुपये का, और सेलिंग प्राइस कितना हुआ ये हिसाब कर लो सर, तेरह हटाएंगे तो कितना हो जाएगा sir, eighty six, eighty nine, eighty sorry eighty seven हो जाएगा, हाँ सर। और एट्टी सेवन और तेईस के बीच में कोई रिलेशन दिख रहा है, नहीं दिख रहा तो गुना कर दो तेईस से एट्टी सेवन को, तो तेईस गुना हमें क्या निकालना है सर, प्रॉफिट और गेन, ओवरऑल गेन और लॉस परसेंट। अच्छा लॉस परसेंट निकालना मतलब सीपी को निकालना आपके लिए अनिवार्य है, ठीक है। किसके ऊपर ओवरऑल गेन और लॉस परसेंट निकालना सर, सीपी के ऊपर निकालना, तो सर सीपी निकालना भी चाहिए। तो तेईस और इसका कितना है सर, तेईस दूना छियालीस, चार सौ साठ प्लस इसका कितना है सर, एट्टी सेवन सौ सौ सर एट्टी सेवन हंड्रेड, ठीक है, बढ़िया बात। अब इसका कितना है तेईस, तेईस से क्यों इसको गुना किए, गलत कर दिए, किससे गुना करना है सर, एट्टी सेवन से इस सीरीज़ को गुना कर दो और तेईस से इस सीरीज़ को गुना कर दो। एट्टी सेवन जीरो आठ दूना सात दूना चौदह कैरी फॉरवर्ड वन, आठ दूना सोलह कम सत्रह, सत्रह सौ चालीस और इसका तेईस सौ आता है। इसका कितना हो रहा है प्राइस प्लस तीन मतलब सर सात तीन इक्कीस कैरी फॉरवर्ड दो, आठ तीन चौबीस एक पच्चीस छब्बीस, ठीक है। तो टू सिक्सटी वन हमने सही लिखे, हाँ सर सही लिखे, प्लस टू सिक्सटी वन। और इसको कितना है तेईस से गुना करते हैं तो कितना होता है सर, तेईस से आपका बीस गुना मतलब एट सेवेंटी, एट्टी सेवन गुना बीस मतलब आठ दूना सोलह, सात दूना चौदह, वन सेवन फोर जीरो और तीन गुना मतलब सात तीन इक्कीस कैरी फॉरवर्ड दो, आठ तीन चौबीस, चौबीस दो छब्बीस, तो कितना होता है सर छः चौके दस, एक आता है सात दो नौ एकम दस, तो टू थाउजेंड वन, ठीक है। ये गुना आता है टू थाउजेंड वन तो नीचे वाला भी टू थाउजेंड वन आएगा, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए इसको समझने में। और इसका कितना आ रहा है एट्टी सेवन तेरह कितना होता है सर एट सेवेंटी, और तीन गुना कितना होता है एट्टी सेवन का तीन गुना अभी निकाले दो सौ इकसठ, तो एट सेवेंटी और दो सौ इकसठ जोड़ के कितना मिलेगा हमने, अच्छा एट्टी सेवन, अच्छा इसको तेईस से गुना कर रहे हो, क्या गलत सलत करा जा रहा हो सर। अच्छा तेरह तिया उनतालीस को नौ कैरी फॉरवर्ड तीन, तेरह दूना छब्बीस और तीन उनतीस, तो टू नाइन्टी नाइन इसका लॉस हो रहा है। यहाँ तक सही है, समझ में आ गए। अब देखो हिसाब खत्म हो गया। कैसे हिसाब खत्म हो गया? ये जो one zero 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 five value दिया हुआ है, कहाँ आप मार्क कर रहे हो, one zero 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 five value दिया हुआ है, वो बराबर टू थाउजेंड वन है। हाँ सर टू थाउजेंड वन है, इसका पाँच गुना हो जाता है आपका आंसर। देखो इसका पाँच गुना ये आंसर आ रहा है, तो सर सभी में पाँच गुना हिसाब करते हैं। सर प्रॉफिट और लॉस कितना हो रहा है? सर नौ एकम इधर कितना होता है टू नाइन्टी वन लॉस हो रहा है, तो लॉस कितना हो रहा है एक आठ, तो छः तीन नौ, थर्टी एट का लॉस हो रहा है। किसके ऊपर हो रहा है सर? थर्टी एट का लॉस हो रहा है इसके ऊपर। हमें पाँच गुना करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए? जबकि हमें फ्रैक्शन को निकालना है या फिर परसेंटेज को निकालना है तो हमें पाँच गुना करने का कोई ज़रूरत ही नहीं है। क्यों नहीं है? देखो सर ध्यान लगा तक, अगर ये सीपी होता है इसमें भी पाँच गुना होगा ना, हाँ सर, तो ज़ीरो चार और सात तीन दस कैरी फॉरवर्ड वन, तो दो एकम तीन एकम चार, तो four zero four zero, thirty eight के ऊपर कितना प्रतिशत हिसाब कर लेता है, थर्टी एट इसके ऊपर कितना प्रतिशत, तो three eighty upon four zero four. ठीक है, आपको समझ में आया कि कितना हुआ कितना नहीं हुआ। ठीक, तो थर्टी एट गुना पाँच करते एक सौ नब्बे आता, तो इससे पाँच गुना करते सर बहुत ज़्यादा आ जाता। तो इसका कितना प्रतिशत हो रहा है, ये लगभग लगभग नौ चौके छत्तीस आ रहा है, तो पॉइंट नाइन के आसपास आ जाएगा sir, point nine four loss, one point four तो नहीं होगा, तो पॉइंट नाइन फोर लॉस हो रहा है। ठीक है, ये क्वेश्चंस थोड़ा सा पेचीदा लग सकता है, लेकिन ये क्वेश्चंस बहुत आसान होता है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, S S C C G L eleven June two thousand nineteen का क्वेश्चन है ये। Two articles are sold for rupees five one zero four, पाँच हज़ार एक सौ चार में बेचा गया। On one the seller gain sixteen percent on and on other he loses twelve percent. What is the overall gain percentage nearest to two decimal places. ठीक है, इसको ना थोड़ा सा हम लोग दूसरे तरीके से समझते हैं। किसी का सोलह प्रतिशत का लॉस होने का सेलर गेन गेन करने का बाद जो प्राइस आना है वो सौ कर लेता है। ठीक है, समझो मेरी बात को, बहुत आसानी से नहीं समझोगे, थोड़ा सा समझो। तो सोलह प्रतिशत का लॉस, ये एसपी है, एसपी को सौ निकाल लेता है, तो सोलह प्रतिशत का लॉस हुआ, किसी का सोलह प्रतिशत का लॉस हुआ है, मतलब अगर एक्स का सिक्सटीन परसेंट का लॉस हो रहा है मतलब सर एट्टी फोर होता है, एट्टी फोर अपन हंड्रेड। दूसरा प्राइस है वाई, ठीक है, वाई, तो सर वाई का अगर हम लोग बारह परसेंट का प्रॉफिट करते हैं तो कितना होता है सर, वाई के ऊपर बारह परसेंट का प्रॉफिट निकालते हैं सर, वाई के ऊपर बारह परसेंट एक सौ बारह बटा सौ। ठीक है, हमें ये दोनों इक्वल दिया हुआ है, ये दोनों इक्वल दिया हुआ है, कितने के साथ, पाँच हज़ार एक सौ चार के साथ। एक्स और वाई के वैल्यू ये दोनों इक्वल दिया हुआ है, कितने के साथ, पाँच हज़ार एक सौ चार के साथ। तो हम लोग क्या एक्स सोल्ड फॉर ईच बोला गया ना, हाँ सर, तो एक्स क्या निकाल नहीं सकते सर, पाँच हज़ार एक सौ चार गुना सौ अपन एट्टी फोर, क्या गलती है? चार दूना आठ, चार एकम चार, ठीक है, चार पच्चीस सौ नहीं निकालेंगे, चार एकम चार, चार दूना आठ, नौ दस ग्यारह, चार सात अट्ठाईस, चार छः के चौबीस, तो इक्कीस के गुना करेंगे सर, इक्कीस से गुना कर लेते सर वन टू सेवन सिक्स को हिसाब करता है, तो दो से दो छः बारह, तो छः एकम छः, दो छः बारह, तो ख़त्म कहानी, तो सोलह आता है सर, इक्कीस से काटेंगे फिर जाके पॉइंट पे आ जाता है। हमारा यहाँ पे फंस जाना अनिवार्य है। क्यों अनिवार्य है? देखो हमने जब स्टार्टिंग किया यहाँ पे सोलह परसेंट और बारह परसेंट में कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया है, हमेशा हम लोग हिसाब कर पाएंगे, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे हम लोग कैलकुलेशन निकालते जाएंगे वैसे वैसे हमारे वैल्यूज़ थोड़ा सा डगमगाता जाएगा। कैसे डगमगाता जाएगा तो आपको दिख रहा है ना कितना आया, इसके पहले वाले क्वेश्चन में कितना आया था, देखो पॉइंट नाइन फोर का लॉस हुआ था। तो इस तरीके से अगर हम लोग थोड़ा सा हिसाब में दिक्कत आ जाएगा फिर जाके नहीं होगा आंसर। गुरुजी समझ में आया या फिर कोई दिक्कत है? आशा करते कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो इसमें थोड़ा सा हम लोग फिर से फ्रैक्शन वैल्यू की तरफ हम लोग चल जाते हैं। फिर से फ्रैक्शन वैल्यू मतलब हमें कितना दिया हुआ था सर, हमें दिया हुआ था पाँच हज़ार एक सौ चार, ठीक है, उसको हिसाब में नहीं रखते हैं। अब देखो सर सीपी था, गेन था, ये गेन और लॉस था और एसपी था, ठीक है, यहाँ तक सही है? हाँ सर सही है। आपको कितना वैल्यू, कितना कितना वैल्यू दिया हुआ है ये अगर समझ में आ गया तो फिर आपका तो आंसर बन जाएगा। देखो सर सोलह प्रतिशत दिया हुआ है सर, गेन है, सोलह प्रतिशत का वैल्यू मतलब सर चार बटा पच्चीस, ठीक है, सोलह प्रतिशत का वैल्यू बराबर चार बटा पच्चीस। देखो सर आंसर में इतना खराब पॉइंट दिया हुआ है कि आपको पॉइंट में आना अनिवार्य है और कैलकुलेशन और भी पेचीदा बनता जाएगा फ्रैक्शन वैल्यू को ना लेंगे तो, ठीक है, समझे? हाँ सर सोलह प्रतिशत मतलब चार बटा पच्चीस, तो सर चार अगर सॉरी सोलह अगर आपका सीपी था तो इसके ऊपर कितना लगाए सर गेन और लॉस, सर ये पहला वाला गेन था तो प्लस फोर करते हैं तो बीस आ गया एसपी बराबर। दूसरे केस में कितना हो जाएगा बारह परसेंट का लॉस मतलब चार तिया बारह, चार पच्चीस सौ, सर तीन बटा पच्चीस, तीन बटा पच्चीस इसका लॉस हुआ तो पच्चीस सीपी था, तीन लॉस हुआ तो कितना हुआ बाईस हुआ। इन दोनों का हिसाब लगाता है, इसके ग्यारह गुना करेंगे और इसका दस गुना करेंगे तो क्या हो जाता है सर सोलह ग्यारह one seventy six plus forty four तो कितना आता है बाईस, दो सौ बीस। इधर का कितना आएगा सर पच्चीस दस, दो सौ पचास माइनस तीस, इधर कितना आता है दो सौ बीस, ठीक है, यहाँ तक समझे। अब देखो बोला गया सर फाइव वन जीरो फोर कौन सा वैल्यू है सर दो सौ बीस के वैल्यू फाइव वन जीरो फोर है, दो सौ बीस के वैल्यू आपका फाइव वन जीरो फोर है। ये अगर समझे तब जाके ठीक है, लेकिन हमें एक चीज़ बताओ आपको सोलह कहाँ से मिल गया सर? थोड़ा सा यही तो दिक्कत दे दिया, कहाँ से सर? ये पच्चीस होता, पच्चीस चौके उनतीस होता, सर ये पच्चीस होना चाहिए था। अब सोलह प्रतिशत सोलह प्रतिशत करते करते सोलह लिखते हैं तो पच्चीस चौके ये उनतीस होना था, उनतीस के साथ बाईस गुना, उनतीस के साथ बाईस गुना और इसके साथ बीस उनतीस गुना करेंगे, ये बाईस गुना और ये उनतीस गुना करेंगे। ध्यान लगा के करना, मेरे तरह गलती मत कर देना बाबू, ये दिक्कत आ जाएगा। तो बाईस से हिसाब करो, बाईस गुना करेंगे तो कितना होता है, पच्चीस गुना पचास तो पाँच सौ पचास आ जाएगा। हाँ सर पाँच सौ पचास आ जाता है। और इसमें कितना होता है सर, बाईस बाईस चौके अट्टी एट्टी एट, और इससे क्या होता है सर, उनतीस गुना बाईस कितना होता है, उनतीस दुना नौ दुना अठारह, कैरी फॉरवर्ड वन, दो दुना चार एकम पाँच, अट्ठावन, अट्ठावन कितना होता है सर, फाइव आ जाएगा, फाइव के जगह पे सिक्स हो जाएगा, सिक्स थ्री एट आ जाएगा, ठीक है। ये हिसाब आप सीख लो। उनतीस और पच्चीस गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा सर, उनतीस और पच्चीस गुना करेंगे तो पच्चीस तीस कितना होता है, पच्चीस तिया पचहत्तर, seven fifty minus twenty five मतलब सेवन ट्वेंटी फाइव आएगा। फटाफट हिसाब करते हैं, उनतीस तिया कितना होता है सर, एटी सेवन होता है, तो फटाफट हिसाब करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये सिक्स थर्टी एट ही आएगा। सिक्स थर्टी एट के वैल्यू बराबर इक्यानवे सौ चार आता है, फाइव वन जीरो फोर दिया हुआ है। हम लोग इसको हिसाब करेंगे कितना प्रतिशत का हिसाब ना, गेन और लॉस परसेंट, हाँ सर, तो यहाँ से कितना आ गया सर, एक रुपये का गेन हो रहा है, किसके ऊपर सर, टोटल वैल्यू के ऊपर। हमें ये पाँच गुना नहीं करना है, दस गुना नहीं करना है सर, ये कितना होता है सर, छः आठ अड़तालीस होता है, तो आठ गुना आ जाएगा। हमें आठ गुना नहीं करना है किसी भी हालत में सर, क्योंकि दोनों में ही गुना हो जाएगा ना, तो ये पाँच होगा, पाँच दो सात होगा, सात पाँच बारह, तो वन टू सेवन फाइव। अगर बोलता कितना रुपए का तब जाके आठ गुना करते, गुना सौ करेंगे तो कितना आ जाएगा परसेंटेज सर, ये पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, पच्चीस एकम पच्चीस, तो पच्चीस चौके सौ, तो चार सौ बटा इक्यावन लेते हैं तो पॉइंट आ जाएगा, तो पाँच से पाँच आठ चालीस, तो पॉइंट जीरो जीरो एट के आसपास आएगा। Option number one is the correct answer. ठीक है, समझ में आ गया या फिर कोई दिक्कत है? आशा करते हैं कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। देखो ये क्या दिया हुआ है, SSC CGL eleven June. जितना क्वेश्चन एक घंटे के अंदर होगा हम लोग उतना ही क्वेश्चन कर लेंगे, और अगर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हो जाता है तब जाके कोई दिक्कत नहीं है। पहली बात तो ये प्रॉफिट जो परसेंटेज वाला ये जो चैप्टर है, परसेंटेज वाला चैप्टर हमने करवा दिया, ठीक है। ये Profit & loss का चैप्टर, Profit & loss में भी थोड़ा सा पेचीदा क्वेश्चन कभी-कभी बनाया जा सकता है। जैसे ये सब क्वेश्चंस ना टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है। अगर आपका फ्रैक्शन वैल्यू कैलकुलेशन ज़्यादा से ज़्यादा नहीं हो रहा है और मेरे तरह आप बेचैन होकर आपको पढ़ाने का कोशिश कर रहे हैं, तो थोड़ा सा इस माइक को हाथ लग गया। तो देखो यहाँ पे हिसाब करते हैं क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन को थोड़ा सा समझते हैं। Two articles are sold for rupees two five zero eight, पच्चीस सौ आठ में बेचा गया। On one there is a gain of fourteen percent, तो कितना है सर एक में सर ट्वेल्व परसेंट का गेन है, फोर्टीन नहीं ट्वेल्व परसेंट का गेन है, ठीक है। दूसरे में क्या दिया हुआ है, on other there is a gain of fourteen percent and on other there is a loss of twelve percent, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो दूसरे में लॉस दिया हुआ है चौदह बारह परसेंट का, सर चौदह परसेंट मतलब दो सात चौदह, दो पाँच दस, तो सात बटा पचास गेन, और बारह परसेंट मतलब सर चार तिया बारह, चार पच्चीस सौ, तो तीन बटा पच्चीस का लॉस। तो सी पी ये गेन और लॉस, गेन और लॉस जी एल, और इधर कितना है, इधर होता है आपका एसपी। तो सीपी कितना है सर? पचास है। गेन और लॉस कितना हो रहा है सर? सात है, तो फिफ्टी सेवन आ जा रही है। अच्छा सीपी कितना है सर? पच्चीस है। लॉस कितना है सर? तीन है, तो ये कितना हो रहा है? बाईस हो रहा है। तो यहाँ से बाईस गुना करेंगे, इसको सत्तावन गुना करेंगे, तो बाईस गुना करते तो बाईस पाँच कितना होता है? पचास दूना सौ होता है, तो सौ सौ ग्यारह सौ आ गया। प्लस बाईस सात कितना होता है? सात दूना चौदह, सात दूना चौदह, तो कितना होता है सर? वन फिफ्टी फोर आ गया। देखो percentage nearest one decimal place तक परसेंटेज हिसाब करना, ओवरऑल गेन और लॉस, तो हमें कुछ से गुना करना ज़रूरत नहीं है, ये गुना नहीं करना है। सत्तावन से गुना करता है तो फिफ्टी सेवन ट्वेंटी फाइव सर कितना होता है सर? पच्चीस सात कितना होता है सर? पच्चीस सात पच्चीस सौ के डेढ़ सौ होता है, तो एक सौ पचहत्तर पाँच कैरी फॉरवर्ड सत्रह होता है, तो पच्चीस पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस और सत्रह वन ट्वेंटी फाइव और सत्रह कितना होता है सर? सात पाँच बारह कैरी फॉरवर्ड वन, दो एकम तीन एकम चार, तो one forty two one four two five, तो कितना आता है sir? One four two five. इन दोनों को जोड़ेंगे, उसके बाद उसके पहले देखते हैं पाँच तीन पंद्रह, सात तीन इक्कीस, तो कितना होता है? वन सेवेंटी वन। तो लॉस कितना होता है सर? वन सेवेंटी वन और वन फिफ्टी फोर में चार से छः सात चार ग्यारह, पाँच एकम छः, छः एकम सात, तो सत्रह, तो सत्रह के लॉस हो रहा है किसके ऊपर? टोटल प्राइस यहाँ पे पाँच है, दो, ये सीपी था ना, हाँ सर, चार एकम पाँच दो, टू फाइव टू फाइव के ऊपर लॉस हो रहा है कितना प्रतिशत? इंटू सौ। अगर हमने ये समझा कि टू फाइव टू फाइव के ऊपर लॉस हो रहा है, ठीक है, टू फाइव टू फाइव के ऊपर लॉस हो रहा है, कितने में लॉस हो रहा है सर? टू फाइव टू फाइव के ऊपर लॉस हो रहा है किसमें सर? सत्रह का लॉस हो रहा है, कितना प्रतिशत सर? पच्चीस एकम पच्चीस जीरो, पच्चीस एकम पच्चीस, तो पच्चीस चौके सौ, तो सत्रह चौके कितना होता है? चार सात अट्ठाईस, कैरी फॉरवर्ड दो, चार एकम चार पाँच छः, अड़सठ अपन वन जीरो वन। तो लगभग लगभग देखो सर पॉइंट बिठाते हैं तो जीरो करते हैं तो कितना होता है सर? एक सौ के छः के आसपास आ रहा है, six eight point six eight, तो बराबर सेवन परसेंट का ये कितना हो जाएगा? Point zero zero point seven का लॉस आ जाएगा। ये अगर अप्रोक्सीमेशन दिख के नहीं पता चल जा रहा है इसमें आपको कि सौ के छः सौ गुना होता है पॉइंट सिक्स एट के आसपास, तो सर पॉइंट जीरो सेवन के आसपास आएगा, या फिर बोल सकते हो पॉइंट सेवन परसेंट का लॉस हो जाएगा। हमने जीरो लगाया था, ठीक है, पॉइंट सेवन परसेंट का लॉस हो जाएगा, ठीक है। हमने सही किए नहीं सर, ये परसेंट का सौ गुना करना था तब जाके परसेंटेज आता, तो बढ़िया बात है। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। देखो ये S S C C G L twelve June two thousand nineteen का क्वेश्चन है, ठीक है। आपको ये सब क्वेश्चंस करके बताना है। होमवर्क अगर कंटिन्यूअसली पढ़ रहे हो तो होमवर्क बताने में आपको क्या दिक्कत हो रहा है, आपसे नहीं बन पा रहा है हर क्वेश्चन का, इतना सारा सिखा रहा हूँ फिर भी नहीं बन पा रहा, मतलब मुझे स्ट्रैटेजी कुछ चेंजेस करना पड़ेगा आपके लिए। किस पैटर्न में आप चाहते हो कि क्वेश्चन का सीजीएल का थोड़ा सा कंपाइलेशन अलग कर दो, सीपीओ का अलग कर दो, ऐसा चाहते हो तो, तो भी बताना। और अगर सबका एक साथ करेंगे तब जाके आपसे कोई दिक्कत नहीं आएगा, इसमें मज़ा आता है सबका। देखो फोर नाइन फाइव सिक्स में बेचा जा रहा है, देखो ध्यान लगाओ यहाँ पे जब भी आपको परसेंट हिसाब करने के लिए दिया हुआ है नियरेस्ट वन डेसिमल, तब हमें इस वैल्यू का कोई ज़रूरत ही नहीं है।
One seller gain eighteen percent and other losses sixteen percent, तो अठारह परसेंट का मतलब दो नौ अठारह दो पचास सौ, तो सर दो नौ अठारह दो पचास सौ, तो नौ बटा पचास का गेन सोलह परसेंट मतलब चार चौके सोलह चार पच्चीस सौ, तो इसका लॉस। तो sir C P ये गेन लॉस और ये एस पी, पचास सी पी था, गेन हो गया नौ का, तो बढ़ाओ नौ प्लस लिखो तो कितना होता है sir fifty nine S P हो गया। पच्चीस सी पी था, लॉस हो गया चार का, तो कितना हो गया इक्कीस हो गया। सर नौ पाँच कितना होता है चौदह, तो सर कट रहा है नहीं सर कट रहा है, तो इसको सर इक्कीस गुना करो, इसको सर फिफ्टी नाइन गुना करो। हमें क्या हिसाब करना है, हमें यही हिसाब करना है सर, ये दोनों टर्म हिसाब करना है, हमें इसका कोई ज़रूरत अभी नहीं है। हमने इक्वल कर दिया फोर नाइन फाइव सिक्स के साथ, कुछ टर्म्स मल्टीपल हो जाएगा, आपको दिखा दिया क्या क्यों नहीं ज़रूरत है। तो इसका इक्कीस गुना करेंगे तो कितना होता है सर, पचास दुना पाँच, पचास एकम पचास, पचास दुना सौ, ठीक है, तो कितना आता है सर वन जीरो फाइव जीरो। बढ़िया बात, हाँ सर। अब पच्चीस गुना करेंगे तो इसके साथ पच्चीस साठ कितना होता है सर, पच्चीस चौके डेढ़ सौ, तो डेढ़ हज़ार माइनस पच्चीस आ जाएगा तो कितना आ जाएगा सर वन फोर सेवन फाइव। इसमें प्लस में हिसाब करो कितना आता है सर, इक्कीस नौ, नौ दूना अठारह, नौ एकम नौ, तो वन एट्टी नाइन। माइनस में हिसाब करो इसमें कितना होता है, नौ चौके छत्तीस, छः कैरी फॉरवर्ड तीन, पाँच चौके बीस और तीन तेईस, तो लॉस ही हो रहा है सर। वन एट्टी नाइन का हिसाब करते हैं तो नौ सात सोलह, आठ एकम नौ, सर नौ चार तेरह, तो फोर्टी सेवन का लॉस हो रहा है। किसके ऊपर सर, फोर्टी सेवन का लॉस हो रहा है, पाँच सात पाँच बारह, कैरी फॉरवर्ड वन, पाँच चार एकम पाँच, तो दो, टू फाइव टू फाइव के ऊपर हो रहा है कितना लॉस सर, फोर्टी सेवन का लॉस। तो ध्यान लगाओ अगर फोर्टी सेवन का लॉस टू फाइव टू फाइव के ऊपर हो रहा है तो कितना हो जाएगा सर, कुछ नहीं है, इसको हिसाब करते हैं तो इंटू सौ कर लेते हैं, ये परसेंटेज आ जाएगा, तो एक सौ एक, तो पच्चीस चौके सौ, तो इसका चार गुना करते हैं, चार सत्तर अट्ठाईस, कैरी फॉरवर्ड दो, चार चौके सोलह, सत्रह अठारह, one eighty eight upon one zero one, तो ये लगभग लगभग one point eight, one point nine के आसपास आएगा। हाँ सर वन पॉइंट नाइन के आसपास आएगा और ये लॉस होगा। Option number B should be the correct answer, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलने का कोशिश किया जा रहा है कि सीजीएल 12 जून में ट्वेंटी नाइनटीन में पूछे गए थे, आप ध्यान लगा के करो, आपसे बन जाएगा। दो आर्टिकल सोल्ड किया जाता है फोर एट एट जीरो, एक ही टाइप का क्वेश्चन है, हम करवा रहे हैं इसी कारण से ताकि आपसे प्रैक्टिस हो जाए। जब भी यहाँ पे परसेंटेज हिसाब दिया रहेगा तो इस वैल्यू का कोई महत्व नहीं है, इसका कोई ज़रूरत नहीं है। सेलर गेन करता है बाईस परसेंट का, मतलब कितना होता है सर ग्यारह बटा पचास इसका गेन हो रहा है। दूसरे का बीस परसेंट का लॉस मतलब सर एक बटा चार, दो पाँच दस, सर एक बटा पाँच इसका लॉस हो रहा है, ठीक है। तो सीपी गेन और लॉस और इसका एसपी, तो सर पचास में कितना गेन कर रहे हो सर, ग्यारह का गेन कर रहे हो, कितना हो रहा है सर पैंसठ हो जा रहा है, सॉरी इकसठ हो जा रहा है। अच्छा इसमें कितना हो जाएगा सर, सर पाँच में एक का लॉस कर रहे हो, कितना हो रहा है सर चार हो जा रहा है, तो इसको चार से गुना करो, इसको इकसठ से गुना करो, खत्म कहानी। तो पचास चार कितना होता है, पाँच चौके बीस, तो दो सौ, और चार ग्यारह फोर्टी फोर, इधर कितना हो रहा है इकसठ पाँच छः पाँच तीस पाँच एकम पाँच, तीन सौ पाँच और इकसठ ये एक में सिक्सटी वन, तो सर फोर्टी फोर से सिक्सटी वन कितना होता है सर सात चार ग्यारह चार एकम पाँच, सत्रह रुपये का लॉस हो रहा है। किसके ऊपर लॉस होगा सर? सत्रह रुपये का लॉस हो रहा है आपका तीन दो पाँच सौ पाँच के ऊपर। कितना प्रतिशत इंटू सौ कर लेता है। हाँ सर, तो पाँच ये एक दो एक आता है, तो ये या फिर बोल सकते हो पाँच सौ पाँच से ही हिसाब करता है। देखो पाँच सौ पाँच से हिसाब करेंगे सत्रह सौ के हिसाब, तो पाँच से पाँच तीन पंद्रह, तो तीन से करो तो पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, ठीक है, तो पंद्रह पंद्रह आ गया, तो कितना होता है sir? Sir three point something. देखो सभी में थ्री पॉइंट समथिंग है, हमें लॉस का हिसाब करना है, लॉस का हिसाब करना है, बी और सी के बीच में ही होगा, तो हिसाब लगाओ, जल्दी जल्दी में हिसाब लगाते हैं। तो पाँच पाँच दस, एक आ गया, आठ आ गया, एक आ गया, सात आ गया, ठीक है, पॉइंट के कारण जीरो, तो पाँच तीन पंद्रह होता है, पाँच चौके बीस होता है, तो तीन के आसपास आ रहा है, थ्री पॉइंट थ्री के आसपास आ रहा है। कौन सा आंसर हो जाएगा? Option number B is the correct answer. समझे या फिर कोई दिक्कत हुआ? कोई नहीं दिक्कत हुआ। क्यों? क्योंकि देखो सर आपका तो आंसर आ गया ना थ्री पॉइंट फोर परसेंट। अब और क्या चाहिए? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हाँ सर चलो देखते हैं। देखो ये SSC CGL twelve June two thousand nineteen का क्वेश्चन है। दो article are sold for rupees nine seventy five each, sorry थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। दो आर्टिकल सोल्ड किया गया नाइन सेवेंटी फाइव ईच में, in one seller gain thirty percent, on other he loses twenty five percent. What is his overall gain और लॉस परसेंट? देखो सर एक में गेन करता है तीस परसेंट का बराबर क्या होता है सर तीन बटा दस, ये गेन हो रहा है। दूसरे में पच्चीस परसेंट का लॉस होता है बराबर एक बटा चार, ये लॉस हो रहा है। तो सीपी गेन और लॉस और टोटल Profit & Loss, या फिर एसपी बोल सकते हो इसको, एसपी हिसाब करता है, ये चार्ट हिसाब करता है। तो दस में तीन रुपए का गेन करा रहा है तो कितना हो रहा है सर? यहाँ पे परसेंटेज दिया हुआ है, मतलब इस वैल्यू का कोई महत्व नहीं है। तो तेरह, सर फिर से देखो चार में एक का लॉस कर रहे हो मतलब तीन आ रहा है, तो ये तेरह तीन उनतालीस और तेरह तीन उनतालीस, इसको हिसाब करो, तेरह से गुना करो, तेरह दस एक सौ तीस और तेरह तिया उनतालीस, और इधर कितना होता है चार तीन बारह, तीन एकम तीन, तो ये लॉस होगा या प्रॉफिट होगा सर? प्रॉफिट होगा। कितना का? थर्टी सिक्स का। किसके ऊपर सर? वन फोर्टी टू के ऊपर प्रॉफिट होगा। कितना प्रतिशत? इंटू सौ कर लेता है। तो सर छत्तीस सौ अपॉन वन फोर्टी टू, चार से काट सकता है लेकिन नहीं, चार से नहीं काट सकता है सर। Thirty six hundred upon one forty two कर लेता है सर। चौदह तीन बयालीस होता है, चौदह दूना होगा। सर हमने क्या किया, हमने थोड़ा सा हिसाब गड़बड़ कर दिए। कैसे हिसाब गड़बड़ किए? अब देखो सर क्या बोला गया था सर, तेरह तो तीन तिया नौ होना चाहिए था और इधर तीन से गुना करना चाहिए था, हमने तेरह से ही तेरह को गुना कर दिया। कैसे? यही होता है गड़बड़ी इस फ्रैक्शन वैल्यू में, जब आपका स्पीड ज़्यादा आता रहता है तब जाके आप दिक्कत करना चालू कर देते हो। तो इसीलिए लिखना अनिवार्य है, पहले प्रैक्टिस करोगे जब तब लिख के करो। तीन दस तीस, तीन तिया नौ, और इधर का होता है तेरह चौके, तेरह चौके कितना होता है सर? तेरह दूना छब्बीस दूना बावन होता है।
फिफ्टी टू माइनस तेरह एकम तेरह, तो लॉस होगा नौ चार तेरह, चार का लॉस किसके ऊपर हो रहा है सर? पाँच तीन आठ एट्टी टू के ऊपर हो रहा है। कितना प्रतिशत? इंटू सौ, तो ख़त्म कहानी। हाँ सर ख़त्म कहानी। तो कितना होगा सर? कितना होगा मतलब ये हिसाब करता है सर, चार से काटेंगे नहीं सर दो से काटते हो तो दो से काटेंगे तो दो दूना चार, दो चौका आठ, फोर्टी टू, तो टू हंड्रेड अपॉन फोर्टी टू, तो चार पाँच बीस, तो पाँच के आसपास आएगा, लेकिन नहीं होगा पाँच, तो लॉस आएगा फोर पॉइंट नाइन परसेंट का लॉस होगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ये मेरे से गलती हो ही जाता है, आपके लिए जब भी करवाते हैं तब भी गलती हो ही जाता है, उसका जिसके साथ जिसका गुना करना पड़ता है उसके जगह पर दूसरा गुना कर लेते हैं, हमेशा आप लोग पकड़ के बोलते हो ये गलत हो गया। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है इसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं, देखते हैं क्या क्या आंसर दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ है। ये आपके लिए होमवर्क के तौर पे रहेगा, आप ज़रूर होमवर्क करके बताना, एक बार नहीं दो बार नहीं, हर बार आपको बताना पड़ेगा ही पड़ेगा होमवर्क। कितना है सर? ये ए आंसर में दिया हुआ है सेवन पॉइंट थ्री परसेंट गेन, ऊपर के एरो दे देता है, बी में दिया हुआ है सेवन पॉइंट थ्री परसेंट का लॉस, और सी कितना दिया हुआ है सर? सिक्स पॉइंट एट परसेंट का लॉस, और डी कितना दिया हुआ है सर? सिक्स पॉइंट एट परसेंट का गेन। ये आपको हिसाब करना है, हिसाब करके हमें बताना है कितना आपका आंसर आ रहा है। बढ़िया बात, ओके सर, आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.